इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है नालंदा जिला के रहुई प्रकंट से जहां बागन भीगा ओपी शेत्र के कादी भीगा गाओं में रेलवे गुम्टे के पास एक सो वर्ष पुराना पीपल का पेड़ अचानक गिर गया इससे पाच बच्चे जखमी हो गए है इसमें एक के हलत नाजुक बताई जा रही है जखमी की मा अरुना देवी ने बिलगते वे बताया कि चार पाच बच्चे पेड़ किनारे चापा कल के पास नहाने गये थे कि तब ही अचानक पेड़ गिर गया इसमें सभी बच्चे जखमी हो गए है वहीं ग्रामिनों ने जखमी को अस्पताल पहुंचाया जहां एक की हालत नाजुक बताई जा रही है घृण करेंगा प्राण प्राणा पेड़ करीवकर अच्छी सुखा वधा भाल बंच्छा खेल रहा था और कपड़ा लता फीच रा था यह एचानक गाच गीर गई अच्छा तो कि ज्याने तोटल कितना घायल हुआ है जब एक ही परिवार कहा है पेड़वा कहा है यह लेगा हुआ है कादिभी गहा है कादिभी गहा है रेल्वे लाइन के पास एक नमर गुंगटी के पास की नमर तो नाम मेरा लाली जादा भुआ कि अगाची के अगाची का मारीया एक तूट गेले बाभु एक बहस्त वे वी कोई वोस्तले मुच्ट भी ले लेगा लिए बाभु इतना भचा था चारो आपा बाभु चार्च को यहां कायो वा तिन यह को ड़ा है एक रहा टूट गाय लेगा बाभु द्धिश्माई का प् अपने बच्चों के नामांकन है तू लॉग इन करे www.rpsbiharsarik.com पच्चपन इंडिया का फेवरिट प्ले स्कूल करवाई अपने बच्चों का फ्री नामांकन पता डीडी सी आवास के पीछे नालंदा हिल्थ क्लब रोड एत्वारी बाजार बिहार शरीफ नालंदा अधिक जानकारी के लिए विजिट करे www.rpsbiharsarik.com